हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रहे हैं एक और नई डिज़ाइन का doormat. वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो कैसे बनाना है देख लेते हैं। तो सबसे पहले ये देखिए, हमने जो ये साड़ी की पट्टियाँ फाड़ी हैं उसको हमने ये एक इंच की पट्टी हमने फाड़ ली है। ये इस तरीके से दिखाते हैं आपको, ये देखिए। और ये कैसे फाड़ना है वो भी दिखाते हैं। ये देखिए, एक इंच की पट्टी लगभग मैंने फाड़ी है। आप एक डेढ़ इंच से ज़्यादा कभी मत फाड़ें इस। और अगर चुन्नी है, अगर मुलायम कपड़ा है आपका, चुन्नी का है, ये देखिए मेरा ये चुन्नी का कपड़ा है, तो इसका मैंने डेढ़ इंच का फाड़ा है क्योंकि ये बहुत सॉफ्टली है। तो अब इस तरीके से हम ये देखिए तीन कलर से आज हम doormat बनाएंगे, तीनों कलर से, बहुत ही प्यारा और खूबसूरत सा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो हम फंदे डाल लेंगे। फंदे डालने के बाद देखिए इस तरीके से हम फंदे डाल लेंगे। फंदे डालने के बाद अब यहाँ से हम आपको बताते हैं कैसे बनाना है। अब ये देखिए यहाँ पे हमने एक दो दो फंदे हमने, ये आप मान लीजिए आपने फंदे डाले हैं, और फंदे डालने के बाद दो सलाइयों को इस तरीके से दो फंदे बुनेंगे और पलट लेंगे। अब ये देखिए हमने इसके दो फंदे बुन लिए। अब बुनने के बाद अब यहाँ से देखिए इस तरीके से हम ये येलो कलर लगाएंगे और पीछे की साइड को पलट लेंगे धागा, और यहाँ से एक फंदा बढ़ाएंगे, एक दो। अब ये हमारे हमने पहले दो फंदे बुने थे और पलट लिया था। अब यहाँ से एक और दो, दो फंदे बुनेंगे और पलट लेंगे। पलटने के बाद फिर से हम इसको कंप्लीट बुनेंगे इसी तरीके से, एक दो तीन चार पाँच और एक हमारा ये छः, छः फंदे हम बुन लेंगे और इसे टाइट कर देंगे धागे को और पीछे की साइड पलट लेंगे। अब यहाँ से देखिए फिर से अब इस धागे को इस तरीके से एक बार राउंड करेंगे, एक फंदा बढ़ाएंगे और यहाँ से तीन चार पाँच छः सात और एक ये आठ नौ। आप चाहें तो एक एक फंदा नीचे की साइड बढ़ाएं, हम दो दो फंदे बढ़ा रहे हैं। तो अब यहीं से पलट लीजिए। पलटने के बाद अब हम ऊपर की साइड को जाएंगे इस तरीके से, ये देखिए अब ये सातों फंदों को हम ऊपर की साइड को बुनेंगे।
तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब और मेरे साथ जुड़ने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि मैं डेली एक वीडियो अपलोड करती हूँ साढ़े दस बजे, दस से साढ़े दस के बीच में। आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो बेल आइकन को प्रेस कर लें और डेली एक वीडियो देखें। तो इस ये देखिए यहाँ पे अब देखिए हम नेक्स्ट कलर लगाएंगे। नेक्स्ट कलर हम लगाएंगे येलो का, रेड का, इस तरीके से, और पलट लेंगे। यहाँ से फिर से एक फंदा बढ़ाएंगे और देखिए जितने येलो कलर के हैं हमारे, इन फंदों को हम इस तरीके से बुनेंगे। ये देखिए, ध्यान से देखिए, वीडियो को फुल वॉच कीजिए और बहुत ही प्यारा और खूबसूरत सा डिज़ाइन है, तो प्लीज़ इसकी बल बिल्कुल मत कीजिए, नहीं तो समझ में नहीं आता। फिर आप लोग पूछते हैं कैसे बना, के मैम फिर से बता दीजिए, तो आप लोग फुल वॉच कीजिए तभी समझ में आएगा। और कोई प्रॉब्लम होती है तो आप मैसेज करके बोलिए, मैं आपको फिर से बता दूंगी। ये देखिए इस तरीके से बनाएंगे और बहुत ही इजी है, बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन है। तो इसीलिए मैंने सोचा आपको एक बार फिर से यही doormat बताते हैं, एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। तो ये देखिए इस तरीके से हमने ये सभी फंदे बुन लिए, पलट लेंगे। अब यहाँ से आप चाहें तो इस तरीके से फंदे बढ़ाएं और चाहे तो उस तरीके से जो हमने इसके पहले बताया है, दोनों तरह से फंदे आप बढ़ा सकते हैं। लेकिन कलर जब भी लगाएं तो कलर लगाते समय हमेशा फंदे को पलट के फिर उसके बाद ही फंदा बढ़ाएं तो अच्छे से बढ़ जाता है। अब इस तरीके से देखिए इन सभी फंदों को हम बुनेंगे। रेड वाले जितने थे हम रेड से बुनेंगे और यहाँ पे एक दो, दो फंदे हम रेड से बुनेंगे, पलट देंगे। पलटने के बाद सभी रेड फंदों को बुनेंगे। अब देखिए हमने रेड कलर को बुन लिया। अब यहाँ से हम येलो लगाएंगे, ब्लैक लगाएंगे। येलो लगा चुके हैं, रेड लगा चुके हैं। अब इसके बाद ब्लैक लगाएंगे और यहाँ से पलट लेंगे। इस तरीके से एक फंदा बढ़ाएंगे। अब ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह और एक है सोलह सत्रह। अब सत्रह फंदे हमने यहाँ से बुने, पलट लेंगे। अब ये एक दो तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और एक ये अट्ठारह। ये अट्ठारह फंदे हम बुनेंगे। अब देखिए यहाँ से फिर से हम इस तरीके से एक फंदा बढ़ाएंगे और पूरे फंदों को देखिए किस तरीके से कितने फंदे बुनने हैं। ये बीच का हमारा डिज़ाइन है, तो यहाँ पे ध्यान से देखिएगा इस तरीके से। ये देखिए आपको हमारे डिज़ाइन कैसे लगते हैं प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। तो ये देखिए इस तरीके से अब यहाँ पे दो फंदे हम ब्लैक से बुनेंगे और बाकी दो फंदे पड़े रहने देंगे। अब ये देखिए यहाँ से पलट लेंगे। अब ऊपर की साइड को जाएंगे और कंप्लीट फंदों को बुनेंगे इस तरीके से। अब ये देखिए ये बीच का था, तो अब यहाँ पे हम इस तरीके से दो का एक करेंगे, यहाँ से दो का एक येलो से करेंगे और एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह और एक है सोलह। सोलह फंदे हम बुनेंगे और यहीं से पलट लेंगे। अब देखिए यहाँ से हम पलट लेंगे और ऊपर की साइड को जाएंगे। अभी देखिए ऊपर की साइड को हम येलो से बुनेंगे। अब ये सोलह फंदे हम ऊपर की साइड को बुनेंगे और यहाँ से देखिएगा ध्यान से। अब यहाँ से फिर से हम सीधी साइड लेंगे और पलट लेंगे। अब देखिए यहाँ पे हम फिर से दो का एक करेंगे इस तरीके से, दो का एक करेंगे और एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। और देखिए अब ये एक दो ऊपर घटाए तो अब यहाँ पे हमारे बारह फंदे बचे और यहीं से पलट लेंगे। अब ऊपर की साइड को जाएंगे, पूरी कंप्लीट रो बनाएंगे इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पे हम फिर से दो का एक करेंगे रेड कलर से, दो का एक किया और ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस फंदे हम लेंगे, दो फंदे छोड़ देंगे, यहीं से पलट लेंगे। अब हम ऊपर की साइड को जाएंगे। अब यहाँ से हम फिर से दो का एक करेंगे और एक दो तीन चार पाँच छः और ये दो छोड़ देंगे, पलट लेंगे। अब ऊपर की साइड को जाएंगे। अब ये देखिए अब यहाँ पे हम ब्लैक से दो का एक करेंगे इस तरीके से, एक दो तीन, अब तीन फंदे हमारे हैं। अब यहीं से पलट लेंगे। अब ऊपर की साइड को जाएंगे। अब देखिए ये तीनों फंदे हम ऊपर की साइड को चारों बुनेंगे इस तरीके से और इसे सीधे लेंगे और पलट लेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमने फिर से दो का एक किया और यहाँ पे हम पूरी सिलाई को इस तरीके से बुन लेंगे। कंप्लीट सिलाई अब ब्लैक से हम बुनेंगे। अब ये देखिए हमारा फाइनल लुक कितना खूबसूरत सा doormat है। अब ये हाफ doormat बनके रेडी हुआ है। इसी तरीके से आठ कलियां इस साइड भी होंगी और ये doormat बनके कंप्लीट हो जाएगा।